चैप्टर शिक्स जिसका नाम है ट्राइंगल ए अन जी अल ई इसे बोलते हैं तिर्भूज देखो तिर्भूज होता क्या है जी हनमान परसाद अगरहरी जी गुड मानिंग बच्चा अंकिता सिंग गुड मानिंग प्रियंका मिस्रा जी गुड मानिंग अब बात आती कितिर्भूज कीसे कहते हैं देखेए आपने अक्सर देखा होगा ऐसे कोई एक आकरती देखे हो जिसको तिर्भूज कहते है इसकी डेफिनेशन क्या होती ही परिभाहस होती है तीन भूजाओं से गिरी हुई और बंद आकरती तिर्भूज कहलाती है क्या होता है तीन भूजाओं से गिरी हुई बंद आकरती तिर्भूज कहलाती है जैसे इसमें पी क्यू एक भूजा है क्यू आर दूसरी भूजा है और पी आर तीसरी भूजा है नोट करते हैं चलो फटाफ़ समझ गए ना तिर्भूज किसे कहते हैं बच्चा तीन बुजाओं से गिरी वी बंद आकरती तिर्भूज कहलाती है इसके बाद इसमें हम लोग दो चीज पढ़ते हैं एक पढ़ते हैं सरवांगसम तिर्भूज और इसमें एक चीज और पढ़ होते हैं समरूप तिर्भूज तो देखो यह कौन सी मुसीबत है भाईया सरवांगसम और समरूप एक नया नाम है ध्यान दो पहले जैसे मैंने कहा कि तिर्भूज किसे कहते हैं तीन बुजाओं से गिरी हुई बंद आकरती तिर्भूज कहलाती है सरवांगसम समरूप इंकुला टेंसन मतलेना जैसे अगर मैंने दो तिर्भूज बनाया ए बीसी और बच्चा मैं एक तिर्भूज और यहां पर अगर बना दूं आप जड़ा गौर्द करना यहां पर मैं बना दूं देखो ध्यान दो समझो यह भी एक तिर्भूज है वो भी एक तिर्भूज है इसके नाम करण ऐसे हैं A B C देखो यदि A B भूजा P Q के बराबर है क्या है A B P Q के बराबर है Q R भूजा A C के बराबर है देखते जाओ ठीक है अरे इससे भी बोल सकते है A C Q R के बराबर है वो तो वही बात हुई या फिर B C भूजा Q R के बराबर है B C किस के बराबर है Q R के बराबर है इसको पी आर लिखना था थोड़ा से हाँ पर मिश्टेक है आप इससे सही करो पहले A C बराबर P R ठीक है मतलब ये भूजा A C वाली इसके बराबर है देखो तब ये दोनों तिरभूज क्या होंगे सरवांग सम होंगे मतलब आपने क्या समझा कि जब तो कोई दो तिरभूज जिनकी आकरती और आकार आपस में बराबर हो सेप अंड साइज दोनों इक्वल हो वो कंगरियंस कहलाते हैं सरवांग सम कहलाते हैं ठीक है इन्हें क्या बोलते हैं इंगलीज में कंगरियंस बोलते हैं है आर-ई-उ-ई-ए-ण-ई-ई इन्हें क्या बोलते हैं सेमेट्री बोलते हैं सेमेट्री ऐसे होती स्पेलिंग आप देख ले ना स्पेलिंग मुझे कुछ गडबड लग रही है क्योंकि मैं हिंदी में पढ़ाता हूं अकसर इंगलिस में नहीं लेकिन आपको बता देता हूं क्योंकि आप लोगों को समझ में जाता आता है सेमेट्री ठीक है ओके तो यह क्या हो गया समेट्री एंड कांग्रेंस सब इस्कूल जा रहे हैं मुझे पता है दो पार दो बज़े भी कलास चलेगी आप लोग दो बज़े से आजाना कोई बात नहीं बच्चा मुझे पता है बहुत से बच्चे इस्कूल जा रहे हैं ठीक है कोई बात नहीं आप इस्कूल जाईए दो पार दो बज़े से भी आ आप लोग आजाना ठीक है दो पार दो बजे दो पार दो बजे मुझे जहां तक लगरा ज्यादा बेतर रहेगा तो यह समरूप और सरभांग समझो पहले अच्छे से जिनको जाना है ठीक है जाओ आप लोग जब स्कूल से आओगे तब भी पढ़ सकते हो चैनल सब्सक्राइ करके रखो बैल आइकन आन करके रखना घंटी की बटन दबा के जरूर याद रखना आपको नोटिफिकेशन जाएगा यूट्यूब से जब आना नोटिफिकेशन में जाके खोच के देख लेना कलास को कलास तो रहेगी ना चलो तो अब हम एक-एक आपको डिफाइन जी बिल्कुल आनू पियादो जी आपका कमेंटार आ रहा है कोई बात नहीं सीवानी परजापती आ रहा समझ में ना चलो ठीक है अब देखो द्यान दो हम बात करते हैं सरवांगसम की प्रेक्टिकली मैंने फिकर तो बना दिया अब बच्चा प्रेटिकली देखो जैसे मै ना इन्थ वालों में भी यह पढ़ाया था अगर आपका च्छाणवाला पढ़ी देखे थे तो यह मैंने एक तिरभूज लिया दोनों तिरभूज हैं अरे बाई सीधा हो जा यह दोनों क्या एक तिरभूज हैं सरवांगसम का मतलब यह होता है जब इनको एक दूसरे के ऊ आभ नहीं दिखिर है? मतलब यह एक दूसरे को पूरा पूरा धांत ले रहे हैं कही दिखिए दूसरा या वाइट वाला दिखिए नहीं ना यह देखो मैंने मोड़ा नहीं इसको ऐसे फ्लाया या डोनों बरावर है से देखोगे तो बलैक नहीं दिखेगा इधर से देखोगे तो उइट नहीं दिखेगा तो इस तरह के जो ट्रैंगल होते हैं या फिर कोई भी आकальноеती कोई कोई भी वस्तू जो इस तरह की होती है कि उनको एक दूसरे के उपर रखने से एक दूसरे को पूरा-पूरा कवर कर लें वह काइंगुरियंस कहलाते हैं से खतीक जी आरा समझ में ना यह काइंगुरियंस है हाँ बाकी अगर हम समरूप की बात करें तो बिटा देखो समरूप का मतलब होता है इनके रूप एक समान हो बस क्या हो इनके रूप एक समान हो जैसे देखो पहले प्रेटिकली देख लो इनके रूप एक समान है दोनों गोरे-गोरे हैं काला कोई नहीं है दोनों तिरभूच कि आकार के हैं लेकिन यह चोटा है बेचारा यह बड़ा है यह क्या है सम रूप है इनके रूप एक समान है लेकिन सरवंग सम नहीं है क्योंकि इनके अंग छोटे बड़े हैं ठीक है जैसे एक और भी आपको किताबी बाता पढ़ा दूँ इधर साइड में देखो ध्यान से कोशिस करो समझने की भाई साहब चलो जैसे दो सरकल आपने बना लिया या दो बृत बना बना जैसे बोलते हैं तिरभूजी है हम आपको सर्वांगसम पढ़ा रहें ना कि सार्वांगसम तिरभूज सर्वांगसम सब कुछ पढ़ो जो भी चीजे होती जैसे देखो यह सरकल है यह जोजान बृत बिद कर फ़ेया इक जैसे बहित हैं कि अधेना जोलानुमा यह समेट्री हैं क्या है समरूप को क्या बोलते हैं समरूप समझो आप हिंदी में समझो समरूप है क्योंकि दोनों के रूप एक जैसे हैं लेकिन अगर मैं यहां पर एक आयसे तिरभूज बना दूँ और मैं आप से पूछ हूं कि भाया क्या ये बृत और ये तिरभूज दोनों समरूप है बोलो ये दोनों समरूप है कुझ बिहारी यादो जी आरा समझ में तो ये दोनों समरूप नहीं है क्या है ये ये दोनों समरूप कता ही नहीं है मतलब इन दोनों में कड़वड़ी है ये समरूप नहीं है लेकिन यह दूनों समरूफ यह दोनों क्या है समय बात समझ में आई ना यह सर्वंकसम और समरूफ था आप बनाने के लिए पहुत सारी सिस्टम की विवस्था करने पड़ती है दा उसी तरह से हमें क्या करना होता है क्लास कोई भी चैप्टर सुरू करने के पहले उनके जो कांसेप्ट होते हैं हमें उनको सीखना होता है क्योंकि बिना कांसेप्ट के भईया सवाल नहीं आएगा न उसी तरह जैसे अगर आपको घर बनाना है तो इंटा सेमेंड मोरंग लोहा लखड रखोगे तभी बनेगा न होता है रहे क्यों क्या होता है यह सारी चीजें अगर आप नहीं जानोंगे तो आपको इस चनेक नहीं कर पाओगे तो समझ में आरा ना कि आज हम सभी पढ़ेंगे जो एकदम पूरा कांसेप्ट वाला चीज पढ़ेंगे आप लोग मुझे यह बताओ आप लोग मुझे यह बताओ क्या आप इस में से यह सारी चीजें जानते हो की नहीं जो जो आपके काम की है मैं उनको बताओगा जैसे संगत कोड संगत कोड सुने हो एक आंतर कोड यह चीजें आपको आनी चाहिए ठीक ना बिलकुल आनी चाहिए यह चोटे चोटे बाते हैं अन्ता कोड वाह कोड यह कंसेप्ट मैं आपको पढ़ाके उसके बाद फिर मैं आपको आगे की चीजें बताओगा ठीक है चले आगे चले चलो यह हो गया अन्ता एक अंतर और इसमें बहुत सारी चीजें जो आप पढ़ोगे जैसे तिर्बूज के तीनों कोड़ों का योगफल तो सभी जानते हैं बहुत चोटा सा यह इसको इंगलीज में क्या बोलते हैं आप लोग बताओं और जिनको इसमें से जिसके बारे में भी पता है फटा फट सब के बारे में बता दो सभी का डेफिनिशन बताओं आप लोग चलो फटा फट जल्दी करिए आप लोग जल्दी से बताइए उसके बाद फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं ठीक है यह सारी चीजें कलास सेबंथ में तुम लोगों ने देखा होगा अगर पढ़ा है तो भाई है ना चलिए आगे बढ़ें सरबांग समता की सरते तो मैंने पढ़ा दिया था आप लोगों ने पढ़ लिया था इसमें तो कुछ बड़ा था नहीं और इसमें क्या क्या पढ़ना था वाई कुछ चीजें मैंने यहां पर आपके लिए रखा था लेकिन आप लोगों ने सायद इसके पहले वाली कलास देखा ही नहीं था करस्पांडिंग बिल्कुल करस्पांडिंग को संगत कौन बोलते हैं दिपांसु जी बिल्कुल अल्टरनेट मतलब शता होता है इसको इंटीरियर इसको इक्सक्रीने यह यह unterstützen है तो मुझे यह बता हो मुझे चलो कि इसमें यह बता हुआ साहाब इसका मानलो नाम है बीता, बीता लेकिन तुम लोग टाइप नहीं कर पाओगे, इटा बीता नहीं टाइप कर पाओगे, ना मानलो इसका कौन का नाम C है, और ये कौन क्या है, A है, और ये P है, ये Q है, ये R है, ये Y है, मुझे इसमें से आप लोग एक काम करो, जल्दी से सभी इसमें अंता और वाह कौन बताओ बहुत ही आसान है आज सिर्फ का लाइश्ट दिन है कल से कुश्चन होंगे याद रखना कल से कुश्चन होंगे और ये कलास सुबा चल जाती है आठ बजे से आप इसे बाद में चाहे जब देखो चैनल सब्सक्राइब करके और बेल आइकन आन करके रखिए सभी बच्चे बाद में भी देख सकते हो दिवाली बाद हम इस कलास का टाइम चेंज करेंगे जो लोग चाहा रहें कि कलास का टाइम बदल दिया दाय दिवाली बाद करेंगे पमर्राज जी रादे रादे अकिल अली जी बिल्कुल मैं आपका कमेंट देख रहा हूं चलो सबी बच्चे बताओ फटाफट बताओ पूरी बात जल्दी लिखो फटाफट और जल्दी से देखो इसके पहले आप लोगों ने बहुत कुछ पढ़ा था मैं वही सोच रहा हूं कि आपको एक बार फिर से दिखा दू क्योंकि कलास सेवंथ में आपने वह चीजें पढ़ा था और वह चीजें आप लोगों के यहां के लिए सीखने वाली वह एक बार फिर से रिवाइज कर रहा हूं ऐसे कहीं पाओगे नहीं दुबारा क्योंकि क्लास में लोग कोईश्टन करवाते हैं चोटी-चोटी बाते लोग नहीं करवाते हैं और यह चोटी बाते नहीं सीखोंगे तो बड़ी बाते कुछ नहीं कि वाइकोन क्या होता है कि जब कोई तिरभुज या फिर कोई चत्रभुज जैसे यह जैसे जो पूरी आकरती है देखो यह यहां से यहां तक है पीक्यूर उसमें से हलका सा अबूजा को आगे बढ़ा दिया गया है तब ऐसा जो कॉन बनता है वह कॉन का लाता है ठीक है ज यह दो nom यह हो गया एक पर भचल अगर तुम चाहा ओ तो इसको भी आगे बढ़ा सकते ओ हो इसको भी आगे बढ़ा सकते हो इसको भी बना सकते ऊपम तो कि बाइगा थे द्ध dóndeं होगे बहुत सारे हो जाएंगे यार इसमें तो फिर है ना गिन लो जोड लो फिर बता मुझे ठीक है आगे चले हाँ चलिए ओके गुड छे हो जाएंगे छे अब इसमें अंदर वाला मत लेना किया हूँ बाइकोन है नहीं यह नहीं होगा छे होगा ओनली एक यह यह भुजा आगे बढ़ने पेक यह बस दो इधर वाला मत लेना क्योंकि यह जो है बाइकोन नहीं है यह कुछ नहीं है क्योंकि यह उल्टा बन रहा है यह है यह है ठीक है कितने बाइकोन होंगे छे बिल्कुल बहुत अच्छे न्यूटन न्यूटन या दो वही न्यूटन फिर से आगे का कि यह वाय कॅण हो गए अंदर में बनेसं जैसे यह नदर में ऑनता इए अंताespère यह है यह कॉन यह पर फीक दो सब्सक्राइब कि किसा इनता कॉन ऐसके बिखनेक यहाई बता है इसके बाद बच्क आ Olay गुड मॉनिंग सभी को गुड मॉनिंग इसके बाद क्या बच्चा लिखो आप लोग पूर कोड यह सारी चीजें अगर आएंगी तो आप चैप्टर 6 के कुष्चन आसानी से कर पाऊगे इसके पीछे का जो बच्चे कलास नहीं देखे हैं उसको देख लें कल वाली कलास कल म मैंने कांग्रियंट एंड सेमेट्री बताया था एंड डेफनीशन आफ ट्रेंगल और भी कुछ कंसेप्ट कल मैंने सिखाये थे लाइब होती है लेकिन पीवीर स्टेडी चैनल नंबर 3 पर होती है जिसकी लिंक आप देखो डिस्क्रेप्शन में हो जाएगा या फिर अभी कंपलीमेंट्री बोलते हैं चलो लिखो कंपलीमेंट्री जल्दी से लिखो इस्पेलिंग क्या होगी कंपलीमेंट्री यह इसे लिखते है ना सही है ना यह कंपलीमेंट्रेंगल आप लोगों को पता है क्या है कंपलीमेंट्रेंट्रेंगल गौरोच अंडेल जी गुड मॉनिंग उच्चा गुड मॉनिंग चलो देखो कम्प्लिमेंटरी एंगल क्या है वाट इज कम्प्लिमेंटरी एंगल पूरा कोण क्या है देखो जैसे मैंने अगर कहा कि एक कोण का महन किता है पचास डिगरी है यह किसी एक कोण के लिए ही होता है वैसे अपने में पूरा कोण नहीं होता कुछ की हां कैदो पूरा कोण बैसी एंस का होता है नब्बेंस का होता है ऐसा नहीं देखो जैसे यह कोण पचास का है अगर मैं बोलूं कि पूरक इसका पूरक क्या होगा इसका पूरक क्या होगा मतलब यह धूरा है यह पूरक अब होगा तो इसमें क्या करते है मान लो कि हम ए जोड़ दें तो यह पू कि 50 अंस का पूरक क्या होगा बच्चा तो 90 माइनस 50 करोगे तो आपको मिलेगा कौण 40 अंस यानि 50 डिगरी का जो पूरक है कितना है 40 डिगरी खुल मिला कि यह जान लो कि पूरक कौण वो होता है जैसे किसी भी कौण में कोई भी परकार का एंगल हो उसमें हम क्या करें कितना जोड़ दें कि 90 हो जाए यही तुम लोग को देखना है जैसे मैं दूसरा एक जैंपल अग कौण क्या होगा चलो सभी बच्चे बताएंगे बीके यादो जी गुड मॉनिंग अंकित अक्की जी बहुत-बहुत धन्यवाद सर आपको भी और आनुज प्रताब सिंग जी बिलकुल मैं आपका कमेंट देख रहा हूं मिश्टर कल्लू मामा है आप चालो अच्छी बात है बताएं एक सवाल मैंने पूछा जिसका जबाब देखो सबसे पहले कौन दिया है बहुत अच्छे बाईया सोफिय सयद अंकित जी ने भी बता दिया दूसरे नंबर पर बिक्की मलहतरा आमिर खान देशी पाहलवानी कन मैं राम बिक्की कुमार एक स्टूडेंट सिर्फ एक ही बार कमेंट करेंगे यह नहीं कि तुम डंडा कर दो एक दम से हां मैंने कुछन पूछा आप एक बार बता दो बस हो गया इसका यह मतला थोड़ी कि तुम यह आठ बार करो आठ बार करो तो फिर बलाक हो जाओगे य हैं कि हूँ कि यहां पर हम हरे कमेंट पड़तें कोई कमेंट छोड़ते नहीं आठ झिजब से नहींrale था बराबर 60, 60 हंस आएगा, कितना आएगा 60 डिग्री आएगा, ये था पूर अकॉर्ड, मैं एक बार फिर से याद दिला दू, हम पढ़ रहे हैं कच्छा 10 की NCRT गड़े चैप्टर 6, लेकिन अभी हम चैप्टर सुरू करने के पहले उसकी तैयारी करवा रहे हैं, कि चैप्टर पढ़ोगे, तो कैसे चीजें आपको आनी चाहिए, पहले से तभी आप पढ़ पाओगे, ये तो आपको चैप्टर के कुईश्चन नहीं समझ में आएंगे, इतना आसान नहीं है, ठीक है, हमने इसमें और क्या पढ़ा, पूरक कॉंड, और एक है संपूरक कॉंड, इसी का है बच्चा, क्या है ये, सप्लिमेंटरी एंगल अगरे पेज में है, अनुज परताब तुमको बलाग कर दें का बच्चा, यह चाहते हो ना, बलाग कर दें, सप्लिमेंटरी की बाद आप क्या पढ़ोगे, इससे जूड़े को कुछ एजामपल पढ़ोगे, फिर मैं आपक इसका है चलो, अब क्या पढ़ोगे, सप्लिमेंटरी, सप्लिमेंटरी एंगल ओसे देखें जब दो, इसका, यूगफल नबब्बे हो जाता है, तुव पूरक कह लाता है, जिसे कंप्लिमेंटरी बोलते है, सप्लिमेंटरी में क्या है, जब दो, कोण को जोड़ा जा, जैस का सप्ली मेंटरी मतलब होता है कि दोनों को जोड के 180 आ जाए कितना जान एक 180 आ जाए तो यह मान लो याक्ष मैने जोड़ा तो एकष की होना चाहिए आपको आगया होगा कितना अंसर आएगा यानि अगर आप कोई पूछे कि साथ डिगरी का सप्लिमेंटरी यहनी संपूरक क्या होगा बच्चा तो साथ डिगरी का संपूरक होगा यह ठीक है मतलब 120 समझ में आया ना कितना होगा 120 बिल्कुल वेरे गुड किंक आफ हार्ट उपाद्ध्याए सूफिया सयद बहुत अच्छे चालो आगे किसी का कोई सवाल इसमें नहीं न अब देखो इसमें कुछ सवाल बनते हैं जो कि तुम लोग को आने चाहिए बहुत ही इंपॉर्टन फैक्ट है वसे तो यह कच्छा साथ का कंसेप्ट है लेकिन कच्छा दस में अगर यह नहीं आएगा बच्चा तो चैप्टर नहीं को याद रखना हां देखो ध्यान दो कि अब बहुत जादा इसको करवाने से मतलब नहीं है तो मैं सोच रहा था कि इसके आगे भी कुछ करवा देता कि इसके बाद क्या पढ़ोगे कि आसन ने कोड़ कि आसन ने कोड़ तो तो तुम लोग को बड़ा ही कठीन लागे गये ह हमाने के एक जैसेन टैंगल ह контрważ देखो आसन्यकोण देख लो, यहां पर मैंने नहीं लिखा ना उसको भी मैं लिख दे रहा हूं, उसके बाद मैं यह बताओंगा, जो मैं नहीं बता इधर साइड में मैं वो थारी चीज़ें बताओंगा, ठीक है? देखो ये मैंने बता दिया अनता बता दिया, वाह बता दिया पूरग बता दिया, समपूरग बता दिया इतना गुड़ है न आफ देखो इसके बाद संगत एक अंतर मैं बताओंगा लेकिन उसके पहले आप ये देखो क्या है? आसनने कोण इधर साइड में लिख तू दिख तो रहा है ना उधर साइड में भी दिख रहा है यार इधर देख लो आसन्य कोड दिख रहा है ना इधर आसन्य कोड आसन्य कोड इसको बच्चा इंगलिस में एड़ेसेंट एंगल बोलते हैं क्या होता है कि एड़ेसेंट एंगल वाट इड़ेसेंट एंगल आप लोग बताओ आसन्य कोण क्या होता है देखो द्यान दो इदर साइड में कि चलो द्यान दो विया क्या नाम था इनका अजय प्रताब सिंग अब तुमको विट्टा मैं पांच मिनट के लिए सुला दिया हुआ ठीक है पांच मिनट तुम आराम करो क्योंकि तुम नाम बुलाने के लिए हो तुम नाम तो यहां बुलाना बड़ा गड़वड़ है इसे मैंने एक कोड ऐसे खीचा हां ध्यान दो इदर साइड में और इसमें से एक लाइन ऐसे गई पहले पूरा मतलब समझो मारकर में थोड़ा इंक डाल दूं क्या आलका दिख रहा है वह से सही दिख रहा है ना कुछ नालायक टाइब कि आजाते हैं इनकी वज़ा से कभी कभी हैरानी करने पड़ती है चलो ठीक है पांच मिनट के लिए अराम करो फिर अभी आना चलो तो यह क्या बन रहा है इसे ध्यान से देखो मानलो यहाँ पर कोण A बन रहा है और यहाँ पर कोण B बन रहा है धियान से देखो समझने की कोशिज कर न हम पढ़ रहें क्या आसन ने कोण adjacent angle ठीक न बच्चा तो यहाँ पर A, B यह आसन ने कोण है क्या है यह? आसन ने कोण है जिनको इंगलिश में का जाता है किए kitty-adjacent angle का जाता इंगलीमी लििख लो भाई इंगली मुझे जाता नहीं आता लेकिन मैं समझा रहा हूं पहले देखो एड जेसेंट एंगल ठीक है अब तुम लोग समझोगे कैसे अगर कहीं कुछ और भी गडबड रहा तो कैसे समझोगे कि आसन ने कौन क्या है कैसे समझोगे देखो इसके लिए चीजें क्या आपको समझनी है common side होना चाहिए and common vertex होना चाहिए समझने की कोशिश करो अगर हम बात करें इस कौन की ये वाले की तो हमें ये वाला कौन बनाने के लिए ये भुजा चाहिए मालो इसका नाम ने लिख दिया चलो पी क्यू इसका आर एंड इसका यस ध्यान से समझे लो नहीं तो होगा बाएं कोई question इसका इक नहीं आएगा फेल हो जाओगा एक यामने फिर रोना पास बाकी कुछ नहीं ठीक ना इसलिए ध्यान समझ लो ध्यान से समय हमें कौन है बानाने के लिए कौन प्ली कौन से चाहिए V और यह QR चाहिए किसके लिए कोण ए बनाने के लिए बाई कोण ए के लिए हमें यह चाहिए न सिर्फ यही तो चाहिए लेकिन ध्यान दो कोण B के लिए क्या क्या चाहिए कोण B बनाने के लिए क्या क्या चाहिए ध्यान दो कोण B बनानेंगे तो बच्चा हमें यह QS चाहिए यह कोण भी और यह क्यू आर भी चाहिए तुम लोग को का समझ में आ रहा इसमें क्या समझ में आया हमें कोण ए बनाने के लिए भी क्यू आर चाहिए और कोण भी बनाने के लिए भी क्या चाहिए क्यू आर चाहिए दोनों कोणों के लिए एक बुचा कॉमन है कॉमन को हिंद हमाले गदहे टाइप के कुछ बच्चे होंगे जैसे मैं भी हिंदी मीडियम में हूँ तो वो लोग क्या करेंगे अगर मैं कामन बोलूंगा तो कहेंगे हिंदी बता हो हर चीज की हिंदी नहीं समझ पाओगे कामन को उभैनिस्ट बोलते हैं तो यह भुजा क्या कि वार कामन ह ठीक है एक चीज और कामन है वो क्या यह सारे भुजाएं आके इसी कुन्ना पर मिल रही न बच्चा इसी पर मिल रही न तो दो चीजें कॉमन होना चाहिए यहां पर लिखो common side होना चाहिए side मतलब भुजा, एक भुजा common होनी चाहिए, आसन्य कोण के लिए ये condition है, याद रखना दूसरा क्या होना चाहिए common vertex ठीक है common vertex मतलब बच्चा common क्या है ये, सीर्स vertex को सीर्स बोलते है कौन ना जान लो, जहां पर आके मिल रहा है, ये क्या होना चाहिए, common होना चाहिए ठीक है सज्जन राजपूर जी good morning वच्चा, राहूल एदुबंसी जी बहुत बहुत धन्यवाद आपको भी चलिए यादराम यादू, जी good morning समझ में आया, आया समझ में आसन्य कोण क्या होता है आसन्य कोण क्या होता है जब कोई दो कोण ऐसे बने हो, जिनका सीरस common हो, उसमें एक भुजा भी common हो, तब वो आसन्य कोण कहलाते हैं क्या कहलाते हैं, आसन्य कोण कहलाते हैं लेकिन ये आसन्य कोण कब नहीं होते हैं, ये कब आसन्य कोण नहीं होते हैं वो चीज भी हम तुम लोग को दिखाएंगे बच्चा इधर है साइड में इधर देखो थोड़ा सा कामरा इधर करता हूं चुकि हमें क्या करना इधर आसन्य कोण दिखाना है न यह लो चलो साइड हो जाया इधर से अगर कोई कोण ऐसे बना है कि देखो बच्चा ध्यान दो अगर ऐसे बना है एक कोड़े में आग चिपक जाता है उपर से अब तुम ध्यान दो इसका नाम ए वी सी एंडी है तो मुझे यह बताओ कि कोण पी और क्यू क्या आसन्य कोण है जल्दी से कि यास या नो आशेंफे पिलडर की कि इज एड्जेसेंट एंगल foreign English इंगल थ्वाद बोलाना ऐसे बोलेंगे इज ए एंगल फी क्यू एड्जेसन्थिया की भूदो हमने का हाथा कि एड्जेसन्टेंगल के लिए यह बुजा क्या लुह नहीं होनी चाहिए तो लिए नि सब भीHowman होना चाहिए जहां से वह निकले हैं वह भी कामन होना चाहिए देखो यहां पे यहां इसे निकले क्यूंसे न कुंसे न एक इधर चला गया एक ही बहुत जगा से निकलने चाहिए लेकिन यह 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 पर निकल यह निकल गए है यह निकल गए दोनों इसलिए क्या है पीक्यू इज नाट एड़ेसेंट एंगल यह दोनों आसन्य कोण नहीं है जो कंसेप्ट सीख जाएंगे बच्चा वो कच्छा दस की मैथ का चैप्टर जो 6.1 6.2 6.3 जो भी यह सब कर ले जाएंगे खुद से कर ले जा लेबर की जरूरत पड़ती है बीना उसके नहीं होता है तो ऐसे क्या करोगे तुम लोग जब तक यह सारी चीजें नहीं सीखोगे तब तक आपको समझ में नहीं आएगा ठीक है तब तक चैप्टर नहीं समझ में आएगा नंबर इक बार और कौन सा नंबर अब वीडियो पीछे करके देखो बच्चा चाहे एक बार देखो चाहे आठ बार देखो ठीक है वीडियो पीछे करके चाहे जितना बार देखो चलो जल्दी से इसको बना लो जिनको बनाना है या फिर स्क्रीन साट ले लो मैं सामने से हट गया हूँ मैं सामने से हट गया हूँ स्क्रीन साट ले लो बच्चा लो ठीक है हो गया ना हाँ इसके बाद अब हम क्या बात करने बाले हैं वो देखना बड़ा ही खतरनाक चीज है मैं आपके लिए यहां से कोज के रखा था यार पता नहीं सब कहां चला जाता है मैं सोच रहा था कि आप लोगों को इस पेसली दूंगा यह सब बस बाकी और किसी को नहीं ठीक है हाँ तो बच्चा यहां पर मैं काफी देर से लिखा हूं उसको भी मैं आपको बताई देता हूं चलो ध्यान दो आप लोग जो मैंने लिखा है अल्टरनेट एंगल ना इसको म सबस्टा audio कितना भजरिए होती है सभी बच्चे बताओ जल्दी से चलो की ने ओं फिए ड़ेंग में साथ साथ में ससाथ में अल्टरनेट एंगल हिंदी मीडिया मूleo साथ ही लोग लिखेंगे एक आंतर कौण क्या लिखोगे एक आंतर कौण हम कि चलो लिको जल्दी से एक के ऐसितना बहुत सारे कोण आख आउर से आपके लिए दिये हैं कि होई कि एक आंतर कोंड का हम लोग पढ़ेंगे संगत कौण आसन ने कौण हम लोगों लिए इसको एड़ेसेंट इंगल डाला या मतलब एक अनतर और अब कौण। ऱबच्चा इसके लिए रिये रिखा हम और यह एकुष्खा यह बना लिए आनस विलों को ने स chosen कोण जब देखो अई सी स्थिति में भेर संग बंते हैं और इसी में एकांतर कोंड भी बनता है। क्या होता है इसी में एकांतर कोंड भी आप का आता है चलो जल्दी देखो मारकर में देखनू थोड़ा गडबड़ा रहा है सुख गया ना मारकर में थोड़ा इंक डालूंगा जिससे कुछ बेहतर चले हां सिंगर रंजीत जी सिंगर रंजीत और जो भी और बच्चे जुड़े यह जानलो भाई यह कलास हर दिन शुबह 8 बज़े होती है लेकिन इस चनल पर रेगुलर नहीं होती PBR study 3.0 चैनल पे होती है कहां होती बच्चा PBR study 3.0 चैनल पे होती सुब 8 बजए आप लोगों में से जो उसे अभी सबस्क्राइब ने किया जल्दी से PBR study 3.0 सब्सक्राइब करके आ जाओ फिर चलो जल्दी से आओ सब्सक्राइब करके आजाओ एक मिनट में इस वीडियो पे अरे उपर सर्च कर लो यह नीचे चला जाएगा नीचे प्ले होता रहेगा यह कटेगा नहीं यूटूब का नया फीचर है अगर अपडेट है तो ठीक है नहीं तो मैं लाइस्ट में नंबर दे दूंगा आप कोई गिन पाया कि तब उन साही बारा इसमें अगर तुम लोग यहीं नहीं गिन पाया तो फिर का होगा भाई हुँ चलो अब का करेंगे भाई हाँ अब हम इसमें कोण बनाएंगे मालो की यह रेखा इधर साइड से तो हमें ज्यादा मतलब है नहीं या फिर लिखी लो चलो यह रेखा मालो या मियान है और यह रेखा का बच्चा इनको लिख लो पी क्यूं है और यह बच्ची भी एवी है यह सभी क्या इनके नाम है अब देखो यहां पर बहुत सारे एंगल बनेंगे जहां जहां पर मोड बना है न यह कौन वन हो गया मानले यह कौन टू हो गया क्लियर दिख रहा है ना इसमें कोई जंजड़ हो ही ना वन टू तो भाई सहाब यह तीन हो जाएंगे और यह वाई सहाब चार हो जाएंगे इसी करम में यहां बढ़ोगे तो चार के बाद यह पांच हो जाएंगे और यह 6 हो जाएंगे यह 7 हो जाएंगे यह 8 हो जाएंगे इसके नमबरिंग में कोई जरूरी नहीं कि कौन क्या हो जाएगा आप कुछ भी लिख लो मैं सिर्फ तुम लोग को समझेने के लिए बताया हूँ कि जिससे मैं बता सकूं कौन क्यों सा कौन है ठीक है हम पढ़ र अगर हम बात करें अल्टरनेट की तो बाद में पहले आप बात करो इंटीरियर और इक्स्टीरियर की क्या-क्या बात करेंगे हम पहले इसके अंतरगत अनता कौन भाई चलो रेडी हो जल्दी से बताओ सब यह अनता कौन कौन से हैं देखो तीन, चार, पांच हे न, ठीक, एक बात यह समझे लो बच्चा, कि चाहे अंताह कोण बोलो, या अंताह एकांतर कोण बोलो, इसमें मतलब एक ही होगा, ठीक है, जो यह कंडीशन यहाँ पर है, जैसे देखो, यहाँ पर अगर हम बात करें, अंताह कोण की, या फिर अंताह एकांतर कोण, देखिए कभी-कभी क्या होता है, अंताह कोणों का यूगम देखा जाता है, तो यूगम वाले में जो है थोड़ा सा अलग होता है, अंताह कोण मतलब जो इसमें अंदर की तरफ बन इंतलब यह चारों तुरफ से घीरा है अध्याद में तो यह कहले तो घीरा नहीं इदर से दद्दू लोग यह उसी में कि यह लॉज उलंग्डाउन जैसे पहंसे तो यह पांच और छे यह पांच और छे यह सब क्या है अंता कोंड है जिसको इंगलिष में हैं इंटियरेंग अर्टृर्ट एंगल बोलते हैं जो आनदर में इसी तरह से अगर वाइकोंड की बात करें जो बाहर की तरफ आजाद है जैसे यहां वान है ना यह यहाँ भाग नहीं है लेकिन यह तीन और चार और पान यह यह बंद है तो unique तो यह एंगल 1-2 एंड़ to say приз सेवा यह क्या है क्या है एक किया है है यह ट करें अंतह एक अंतर का का यूग्मों अन्ता एक आंतर कोण का यूग्मों की अगर बात करें बच्चा तो द्यान दो आप लोग कि यह कच्छा 10 की एंसी आर्टी गड़ी था जिसमें हम चैप्टर नंबर 6 के लिए रेडी कर रहें आपको अब द्यान दो क्या क्या देखना हमें अंता एक आंथर कौण का यूग्मों देखो यह सभी एक प्रकार से एक आंतर कोण भी हैं कि नहीं क्या है इजिस्ता इसका एक यूग्म होता है एक जोड आ होता है तभी तो ना उसका सिस्टम होता है ना एक अंतर कोंड पराबर होते हैं सुने हो कि नहीं यह होता है ना लिखो कि एक अंतर अंतर कोंड एक अंतर अंतर कोंड इसको इंग्लिस मीडियम वाले लिखेंगे क्या लिखेंगे Alternate Interior Angle Alternate Interior Angle का जो पेयर होगा बच्चा हो क्या होगा ये तीन है न कौन तीन इसके नीचे वाला नहीं इसके साइड का दूसरे वारा मतलब बीच में जो बार्डर है उस बार्डर के करास वाला ठीक है तो युग में तीन और छे कौन कौन है कौन तीन और कौन छे ठीक है इसी तरह से आपका दूसरा पेयर होगा ये पहला एक की कुम हो गया दूसरा पेयर होगा बच्चा चार और पांच ठीक है ये क्या है समझ में आरा की नहीं तीन और छे चार और पांच तो क्या एक क्या है है बाहर साइड में है ठीक है अब लिखो अगर वाहे एक अंतर वाहे कोड यानि इक्स्टीरियर अल्टरनेट एंगल तो इक्स्टीरियर में अगर पेयर देखेंगे बच्चा तो वन है और वन का एट होगा न ठीक है तो एडिन डाल दो एक अंतर वाहे कोड कोड एक और कोड आठ ठीक है और दो और साथ एंगल दो एंड एंगल साथ यह क्या है एक अंतर वाहे कोड है बच्चा याद रखना भाई हाँ यद्दू जी तो बहुत धन्यवाद आप जो आ गए आप तो मुख्यमंत्री बन रहे थे बिहार क्यार पढ़ने भी लगे का आजकल हमारे नेता मंत्री लोग पढ़ाई कहां करते हैं पढ़ाई का उनको कामी नहीं लगता है बस लड़ाई जगड़ा करना सिखाओ इ फखेण लोग मैं और कर दाबृषए का गर्थ हाँ यह रहे समझ गए आप यह आपने क्या क्या सिखा एक अंतर नभी अध्यार नता को क्न लग से प्रश्नावली 6.1 कि कोईष्ठक में दिये सब्दों में से सही सब्द का परियोग करते हुए औरिक्त स्थानों की पूर्ती कीजिए यानि हमें खाली अस्थान भरना है ब्लेंके इसपेशड फिल करना है फिलिंदा ब्लेंक्स कोईश्टक में दिये गए सब्दों में से सही सब्द का परियोग करते हुए रिक तस्थानों की पूर्ति कीजिए आप देखो कोईश्टक में जो सब्द दिये गए लिखूंगा यहां पर यहां पर लिखूंगा उनको सही सब्द यहां लिखना ठीक है नहीं तो मैं सिर्फ सब्दों को लिखता हूँ आप लोग उसमें से चिन्हल लगा लेना देखो सर्वांगसम या समरूप ऐसा दिया गया है क्या दिया है सर्वांगसम या समरूप अब पहले आप सवाल सुनना और फिर आप डिसाइड करना कि सर्वांगसम या सम्रूप में से क्या भरोगे ध्यान से सुनू क्या कहता है कह रहा कि सभी बृत सभी नीचे चलो लिख लो सभी बृत क्या होते हैं बताओ सर्वांगसम या सम्रूप बताए भाई चलो फटफट एक्सरसाइज 6.1 है बच्चाई आपका कच्छा दस किया है प्रस्णावली चेदा सम्रूप जिनके पास मनौहर प्रकासन या कोई और प्रकासन की बुख है उनको घबरान नहीं है यह उनके सिलेबस से भी मिल रहा है सिलेबस वही है सिर्फ सवाल आगे पीछे होगा कांसेप्ट शीकलो बच्चा ठीक है कांसेप्ट शीकलो कोई सभी वृत्त क्या होते हैं हरोमान परसाद तुम तो सुबह 8 वजे भी स्कूल जाते हो नो वजे भी जाते हो देखो पहले संजो आप लोग समेट्री इसको बोलते हैं समरूप को इसको बोलते हैं कंगरियंस तो सभी वृत्त क्या होते हैं देखो भाई यह सरकल जो है यह छोटा सभी होता है बड़ा सभी होता है और एकदम छोटा भी होता है तो क्या सभी वृत्त देखो यहां कोई दो दिया नहीं है मतलब सभी वृत्त के बारे में बोल रहा है आल सरकल क्या होते हैं समेट्री या कंग्रेंस तो अगर हम सभी वृत्त की बात करेंगे तो भाई एक समान रूप के हैं ये ये सम रूप है लेकिन सरवांग सम नहीं है क्योंकि इनके सब के जो अंग है वो अलग अलग है इनकी परिधी अगर आप देखोगे इनका अगर कर दो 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 कि चलिए ठीक है तो आप देखो क्या होता है यह आप समझ गए बृत्त की साइज अलग-अलग हो सकती है चोटा हो जाता है बड़ा हो जाता है तो शभी वृत्त की की बात करेंगे तो सर्वांग सब नहीं होंगे सम रूप होंगे ठीक है चलिए अब ध्यान से सुनों इसमें आपका कैसा हिह होगा बच्चा अम रूप यानि आल सर्कल क्या हो सकते हैने ज़ए एक जैसी तो ये दोनों समरूप नहीं है ठीक है समरूप है ये नहीं है क्योंकि ये इसका आकार अलग तरह से है इसका रूप अलग है इसका रूप अलग है तो ये दोनों समरूप नहीं है ठीक है इतना क्लियर ना बच्चा देखो बैया दीपक जी जो भी स्कूल जा रहे हैं वो बच है चलो तो यह इसका राइट आंसर होगा समरूप यह गलत है यह आपका फिलिंदे बलेंग्स का पहला हो गया ध्यान से समझो कि सब समझ में आएगा जो बच्चे कच्छा कि कहरा कि सभी वर्ग भाई तुम लोग आठ बजे वी स्कुल जाते हो नो बजे भी तो आठ बजे पढ़ लिया कर आठ बजे नहीं पढ़ते हो 8 बज़े भी तो कहते हो कि स्कूल जाना है 9 बज़े भी कहते हो सभी अफिर डैस डैस कहरा कि तिर्भूज समरूप होते हैं अब ध्यान से सुनो तिर्भूज यह अलग है समरूप होते हैं अब इसमें जो आपसन है आपके वो कौन-कौन है ध्यान से सुनों बहुत ही ध्यान से सुनों कियरा कि सभी फिट्रैस है तिर्भुज सम रूप होते हैं आप्शन में है सम्दुई बाहू और सम्बाहू देखो क्या क्या है इसमें आप्शन है सम्दुई बाहू सम्दुई बाहू उतलब जनते हो जिसके दो बुजाएं कि देखो मतलब कि यहां पर 円दूबेंändig कर रहा है किसी एक की को अलग से कर नहीं रहा है लो यह है संधुई बाहूँ इसको देखा समूदुई भाहू इसको देखें यह दons document. यह समदुवाहू है और मालो मैंने एक समदुवाहू और बना दिया यह भी क्या है समदुवाहू है मतलब समझो दोनों समदुवाहू तिर्फूज है एक छोटा एक बड़ा है अगर हम समदुवाहू की बात करें जिसमें आल साइड इकल हो तो यह कुछ ऐसे बनेगा ना होंगी तीनों साइड आपस में एककॉल होंगी तो हमें मिलेगा क्या वह अगर यह सब कुछ बराबर है तो यह संभाह हो गया सिंपल सी बात है यह संभाह तिरबूज हो गया न तो सम रूप कैसे होगा सम रूप मतलब एक समान रूप का हो उनकी भुजाएं अलग हो उलग अलग यह जैसी ना हो अगर संभी यह तो सम रूप हो जायएगा वह USS हो इसमें क्या होगा सभी संभिवाहूंतिर वी ओसक्ता है तो उसक्ता है टिक है थी encore माई वा alors इसलो कि यह बात आप और बताने वाले हैं कि आपका एक नया प्लान आया क्लास के बारे में वह मैं आपको दिखाऊंगा ठीक ना बच्चा लोग में आप सवह दान जरूर डिखना क्लास के कच्छा 10 की NCRT गड़ित आप देख रहे हैं प्रश्णावली 6.1 ठीक है आप देखो अगला का कह रहा है अगला तो इसमें लगबग हो गया साइद हाँ इसमें और कोई नहीं न कुश्चान नंबर सीकेंड आ गया पहले के सारे पार्ट हो चुके हैं मैंने तीन बता दिये वैसे ही तीन बता दिये न सभी तिर्भूज और सभी वर्ग सभी ब्रित अच्छा वर्ग वाला मने नहीं बताया क्या ओ वर्ग वाला नहीं बताया ठीक है एक और है लिखो कहरा कि सभी वर्ग वर्ग मतलब होता ही स्क्वायर ये क्या होते हैं ध्यान से देखो सभी वर्ग होते हैं क्या होते हैं यह सम रूप है यह सरवांग सम है सरवांग सम तो देखो दुनिया में जितने भी स्कॉयर है वो क्या होंगे आप लोग बताओ देखो कोई अभी उत्तर दिया। भूनेज जी भूनेज जी विलकुल ठीक है भात अच्छी बात है अंकितक दि आपका भी सही है सभी वर्ग मतलब आली स्कॉयर की बात कर रहा है यह मैंने एक इस्कॉयर बनाया यह मैंने क्या किया एक स्कॉयर बनाया ममान राओं की स्कॉयर है यह यह भी मैंने एक स्कॉयर बनाया यह दोनों तो लगबग बराबर लग रहें लेकिन मैंने एक स्कॉयर और भी बनाया यह और बड़ा है एक स्कॉयर मैंने इतना छोटा से बना देना उनका हुआ बना दिया अब ये सब तो अलग-अलग है ना, लेकिन इनकी जो रूप है, इनकी सकल एक जैसी है, है ना एक जैसी सकल, अब जैसे अगर कोई इसमें से ऐसे होता, तो इनकी सकल अलग हो जाती, ऐसे तो कोई है नहीं, नहीं है ना, भाई, ऐसे तो कोई नहीं है ना, इसमें से सब एक जै अगर बच्चा 3 cm होगा इसका सर्वांकसम होगा वह इसकी भी सारी भुजा तो इसकी भुजा नहीं यह कितना यह 7 मांच यह बराबर नहीं है इनकी तीन जwalा अब साथ का मतलब पहले मैंने आपको बताया था कि एक्जाम संबाभ फिर से देख लो जैसे दो डिप मीcketल है तो हैं तोई दोनों सर्वांग सम में सर्वांग सम का मतलब इनका आकरती भी एक जैसे हो और इनका आकार भी एक जैसे हो यह देखो दोनों बराबर है यह सरवांग सम है लेकिन छोटा पैक दिखा दूँ यह यह सम रूप है इनका रूप एक समान है लेकिन इनका जो आप देखो के हाइट मुटाई यह सब अलग अलग है है ना यह क्या है यह symmetry हैं यह सम रूप है सरवांगसम नहीं है इनका रूप एक जैसा है लेकिन अगर मैं कुछ अलग चीज का दिखा दूँ आपको मालो मैंने एक मारकर विखा दिया यह ना ही सम रूप है ना ही सरवांगसम है यह ना ही सम रूप है ना ही सरवांगसम है क्योंकि यह कुछ अलग तरह कातीर गाउं यह मेर गाउं जैसे घोड़ाक साते बकरी की तूलना करो तो क्या होगा गोड़ा के साथे बकरी की तूलना करोगे तो नो सर्बांग सम होगा नो समरूप होगा लेकिन अगर गोड़ा के साथे आप गदाहा की तूलना करोगे तो वो क्या होगा वो समरूफ होगा क्योंकि गोड़ा और गदा बनावाट में लगबग एक जैसे होते हैं है ना लगबग एक जैसे होते हैं तो आप मान सकते हो कि समरूफ होते हैं लेकिन सरबांगसम नहीं होते हैं कि गोड़ा और गदा दोनों बराबर कर दो हाँ आप ये कह सकते हो कि सभी घोड़े क्या होते हैं समरूप होते हैं लेकिन सरवांग सम नहीं होते हैं मालो किसी के पास घोड़ा इतना बड़ा है किसी का घोड़ा और बड़ा है तो बराबर नहीं है ना छोटा बड़ा है ना ठीक ना तो ये होता सरवांग सम और समरूप हाँ तो बच्चा question number second में आगे बढ़ो पहला है कि सारे पार्ट हो चुके हैं देखें जिनके पास मनोहर प्रकासन की book है या फिर कोई और है न इसले बस एक ही है उनके में ये सारा question है बस अंतर ये है कि इसमें हम उनको 6.1 में पढ़ा रहे हैं NCRT में हो सकता उनके में ये 6A या 6B या 6C में होगा आगे पीछे होगा और NCRT में 6.1 6.2 इस तरह से ये मैनेज करते हैं question जबकि मनोहर प्रकासन या कोई और जो देशी किताबे होती हैं उनमें 6A 6B 6C ऐसे ABC में exercise को बांटते हैं दूसरी बात जो अन्य किताबे होती हैं उनमें कुछ extra question भी दिये होते हैं जिससे आप अभ्यास कर सकें NCRT में अगर 5 question है तो उसमें 15 question होता है ठीक है question जादा होते हैं यहीं अंतर होता NCRT और सामान निबुकों में बाकी pattern वही देंगे ऐसी बात नहीं कि अगर NCRT में 6 chapter तिरभूज है तो वो लोग तिरभूज नहीं उसमें पराइकता दे देंगे नहीं chapter वही होंगे chapter नहीं बदलेंगे नहीं उसमें भी रहेगा chapter भी रहेगा सब वही रहेगा केवल सवाल आगे पीछी रहता है बस बाकी सब वही रहता है चलो दूसरा question कह रहा है निमनलिखित यूगमों के दो भिन भिन उदाहरन दीजिए ठीक है लाल कलर दिख रहा है निम्न लिखित यूग्म मतलब होता है जोड़ा दो भिन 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 मतलब अलग अलग ठीक है भिन भिन मतलब अलग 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 उदाहरण देजिये देखो बच्चा क्या करना है यूग्म कौन से हैं पहला है समरूप आकतियां पहला है कहरा कि समरूप आकृतिया इसके दो अलग अलग उधारण बताओ और वे आकृतिया जो समरूप नहीं है इसके भी दो अलग अलग उधारण बताइए अब आप लोग क्या करोगे सोचोगे चलो ऐसी आकृतिया जो समेट्री नहीं है यानि जो सम रूप नहीं है क्या करना इनके अलग अलग उतारण बताने है एक्सरसाइज 6.1 कच्छा 10 की एंसी एर ठीकर इताब देख रहे हैं निम्न युगमों के भिन भिन एक्जामपल दीजिए एसी बेसी बोड में ऐसे लिखा होगा इंगलीज में बाकी सवाल ही होंगी यहां पर लिखा होगा फिगर इजनाट सेमेट्री फिगरी सेमेट्री ऐसे दिया होगा चलो देखो जो आकरतिया समरूप है उनके अलग अलग उदाहरन अलग अलग उदाहरन में जैसे देख लो समरूप समरूप में सबसे बड़ा इंसान लिख सकते हो आप सबसे बड़ा तरीका समरूप हमारी कख्छा के बच्चे हमारी कख्छा के लड़के लिखो बच्चे नहीं क्योंकि लड़किया समरूप नहीं होती लड़कों के थोड़ा बहुत अंतर हो जाता है तो यह क्या है आपकी कख्चा के सभी बच्चे क्या है समरूप हैं अब कोगे समरूप कैसे हैं समरूप इसलिए हैं क्योंकि आपके दोस्त के भी दो ही आख होगी एक ही नाक होगा एक ही मुह होगा दो ही हाथ पैर होंगे सिर में बाल भी होगा हो सकता ना हो किसी के लेकिन ब कि वो आपके बराबर नहीं होगा, जैसे लंबाई में हो सकता है, वो छोटा हो, या हो सकता है, वो बड़ा हो, यह हो सकता है ना, समझ रहे हो ना, तो यह पहला एक्जम्पल है कि हमारी कख्छा के सभी लड़के क्या हैं, समरूफ हैं, क्योंकि वो लंबाई में तो छोटे ब दूइये होंगी ऐसे तो नहीं होगा पांच उसके भी होगी यानि सब कुछ एक जैसे होगा सिर्फ बराबर नहीं होगा तो इसको क्या बोलेंगे समरूप बोलेंगे जैसे एक थे नाप लो आपको दिखाया थालो फिर से देख लो हमारे पास यह कितिया समउफ हैं क्योंकि यह est जासे वाएई, ही जासे रही धकन वैसे हैं काला वी एआ बनावर्ट भी वैसे किया है समरूफ है यह क्या है समरूफ है लेकिन अगर दोनों सब्झेजमें बराबर हो जाए तो किया है यह सर्बांग्सम है क्योंकि इनकर سब कुछ बराबर है नाप लो चाय दोरी सूथ से सब बराबर है ठीक है यह होता है दो एक्जम्पल देने को बोल रहा था तो दो एक्जम्पल में आप एक और लिख सकते हो क्या लिखोगे कोई बताए आप लोग बताए दूसरा एक्जम्पल क्या हो सकता है समरूप आकृतिया हमारी कच्छा के लड़के जो है यह ठीक है समरूप आकृतिया में आप और क्या लिखोगे सोच की बताओ जल्दी से चलो बताओ जल्दी से बताओ मोहन और उसके मित्र का यह भी लिख सकते हो मोहन और उसके मित्र का गेंद चलो गेंद भी समरूप होते है हां बुनेश जी तुमको समझ में नहीं है रहा कि यह डेख्यों को कि न अरे आर कच्छा के लड़की बल्लकों का शीत्र बनाये लड़कों का चीत्र बनाया इसे देखो यह यह आपका मित्र है देखो ठीक ना अच्छा लग रहे ना अब देखो यह आपका मित्र भी कैसे होगा यह भी आईसे मूँ बनाया होगा बहुत अच्छा बन गया यार है ना यह क्या है समरूफ है अलेकिन इसी साथ एक जानवर बना दो मान लो कोई भी तो क्या होगा वो समरूफ होगा नहीं होगा ना ऐसे ही चित्र बनता है ठीक है समझ गेना आप लोग चलो आया देखो गेंद में इसा गोल गोल होती देखेँ ना बॉल चाहए जो भी मतलब गेंद हो वो क्या होगी बाइं गोल ही होगी चाहए माहेंगी होगी सस्ती होगी पलास्टिक के होगा रबड का होगा किसी भी परकार का गेंद होगा लेकिन वो क्या होगा क्या होगा वो बताईए गोले होगा न तो वो क्या है दो एकजामपल है हाँ अगर आप किताब में ले लो भाईया जैसे मैंने दो एकजामपल ये तो बता दिया आप रहे हम कुछुं कि वर्ग आयत का चित्र बना के अ कि बता है बुठा संभूप आकृतियाँ में क्या रूवी लिखे लो फिर नंबर esf लिखे लो और नंबर भी लिखо आयाद में लिखलो और और आयत क्या होते हैं यह आलग अलग एक जहां कafarने में विद्ट नमबर दुम्बर दो आयत इसे प्रजाटबा गृतियां किया होती समरूप होती है क्या होती है क्योंकि आप इतना भड़ा बना सकते हो ख्लास ठीक है इफी तरह से एर कामवित आयत कामवित यह दोनों कि आहीं समद्ध नहीं क्योंकि आयत हैसे बनेगा बृत गोला बनेगा भी अपयर कशलं फिर आगे चले थोड़ा सा भी मॉफरिंग कर रहा था कुछ बच्चे भाग गया होंगे यार देखो बीच में कभी इंटरनेट की दिक्कत हो जाना नहीं ठीक है दो राक्रतिया लिख लो जैसे मान लो लिख लो तिरभूझ के साथ है में लिख लो वर्ग तिरभूझ और वर्ग कभी क्या होंगे यह दोनों समरूप नह कि समझ गये ना व्या पिडियो को पीछे कर लो तो एक बार फिर से आपको देख जाएगा दोबारा सिदिख जाएगा वीडियो को थोड़ा सा बाएक कर लो ठीका है वेडियो को आगे पीछे कर लो सब दिख जाएगा जो भी धर लाइब होती क्लास डेली होती है यह चैनल याद रखना इसको जाकि अभी तुरंद सब्सक्राइब कर लेना पी वी और स्टडी 3.0 क्या सार्ज करोगे पी वी यार एस्टडी इस पे हर दिन सुबह आठ लाइब होती है लेकिन जहां देख रहे हैं इस पे हर दिन लाइब नह नहीं दोनों अलग अलग है ठीक है तिर्भुज ऐसे होता है वर्ग ऐसे होता है यह दोनों आकृतियां क्या है सम रूप नहीं है क्योंकि इनके रूप अलग अलग है समझ गए ना बच्चा तो यह आपका 6.1 का दो कुश्चन हो गया ठीक है बहुत ही सिंपल बे में दिया है बच्चा वрист वो क्या कहरा है धिया समझ लो यह 2 दो कूश्चन हो गए तीसरा करूश्चन है कहरा बताईज रिमल्क की चत्रभुज समरूप है या या नहीं है दो चत्रभुज दिये गए आप देख रहे हैं इस समय लाइब शुबह आठ बज़े से पीब्यार स्टडी के इलहाबाद चैनल पर आप चलिए कि बच्चा एक आकरती ऐसे दी गई है लेकिन यह सीधा नहीं है हाँ यह सीधा ठीक है ध्यांच देखो यह एक फिगर दिया गया है ऐसे ऐसे दिया गया है यह ऐसे बना है इसे मतलब जैसे मैं खीच रहा हूं ऐसे ध्यान दो देखो दोनों में अंतर समझो केरा क्या यह दोनों समरूप है यस या नो बोलो यह दोनों समरूप हैं सेमेट्री है यास या नो देखो बिल्कुल भूनेश जी का उत्तर आ गया बहुत अच्छी बात है अंकिता सिंग प्रियंका सुधानसु स्वेता यादो बहुत अच्छे बेरी गुड सभी का सही है भाई अभी-अभी कोई एक स्टुडेंट आए जिन यह समरूप नहीं है क्यों क्योंकि इनकी जो भुजाएं देखो यह हलका सा तिर्चा है यह तिर्चा हलका सा ना लेकिन इसकी ऐसा नहीं है इसलिए क्या है यह समरूप नहीं है यह समरूप होती अगर यह ट्रैंगल जो है ऐसे होता यह ऐसे होता बहले छोटा होता यह ऐसे होता तो यह समरूप होता यह इसके समरूप होता अगर ऐसे होता तो लेकिन हलका ऐसे देखो तिरचा है मतलब एक समान रूप का नहीं है समझ रहे हो ना एक समान रूप का नहीं है तो वो सामाने परसंद के समरूप नहीं है, ठीक है? सरवंगसम भी नहीं है, वो अलग है फिर, लिकिन वैसे अगर सामाने लोगों की देखा जाए, तो सामाने लोग सभी क्या होते हैं? समरूप होते हैं, सामाने लोग क्या होते हैं? समरूप होते हैं, तो उसी तरह से इसमें झाल झाल